उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय के सभी शिक्षार्थियों को मेरा नमस्कार। प्रसार कार्यक्रम प्रबंधन एवं सतत विकास की पिछली इकाई में आपने जाना कि कैसे प्रसार शिक्षा की विकास में महत्वपूर्ण भूमिका है। आज हम इसी क्रम में चर्चा करेंगे सामुदायिक विकास कार्यक्रम के बारे में। सामुदायिक विकास एक ऐसी योजना है जिसके द्वारा नए साधनों की खोज कर ग्रामीण समाज के सामाजिक एवं आर्थिक जीवन में परिवर्तन लाया जा सकता है। एक समन्वित कार्यक्रम के रूप में इस योजना में जहाँ एक ओर शिक्षा, प्रशिक्षण, स्वास्थ्य, कुटीर उद्योगों के विकास, कृषि संचार तथा समाज सुधारों पर बल दिया जाता है, वहीं यह ग्रामीणों के विचारों, दृष्टिकोण तथा रुचियों में भी इस तरह के परिवर्तन लाने का प्रयास किया जाता है जिससे ग्रामीण अपना विकास स्वयं करने के योग्य बन सके। इसकी प्राप्ति के लिए सर्वप्रथम सन 1948 में उत्तर प्रदेश के इटावा तथा गोरखपुर जिलों में एक प्रायोगिक योजना क्रियान्वित की गई। इसकी सफलता से प्रेरित होकर जनवरी उन्नीस सौ बावन में भारत और अमेरिका के बीच एक समझौता हुआ, जिसमें भारत में ग्रामीण विकास के व्यापक विकास के लिए अमेरिका के फोर्ड फाउंडेशन द्वारा आर्थिक सहायता देना स्वीकार किया गया। ग्रामीण विकास की इस योजना का नाम सामुदायिक विकास योजना रखा गया। देश और विदेशों के अनुभवों तथा वित्तीय आयोगों की सिफारिशों और अधिक खाद्य जात समिति की सिफारिशों के आधार पर सामुदायिक विकास कार्यक्रम की शुरुआत 2 अक्टूबर उन्नीस सौ बावन को राष्ट्रपिता महात्मा गांधी जी के जन्म दिवस में उनकी स्मृति में राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद जी के कर कमलों द्वारा हुई। सन उन्नीस सौ बावन में प्रारंभिक चरण में तीन ब्लॉकों में बावन सामुदायिक परियोजनाएँ थी। प्रत्येक सामुदायिक विकास परियोजनाओं में लगभग 300 गांवों, 450 से 500 वर्ग मीटर के क्षेत्र और लगभग 2 लाख की आबादी को शामिल किया गया और प्रत्येक परियोजनाओं को तीन विकास खंडों में विभाजित किया गया। एक विकास ब्लॉक में लगभग 150 से 170 वर्ग मीटर के लगभग 100 गाँव शामिल थे। प्रत्येक ब्लॉक को प्रत्येक 5 से 10 गाँवों के समूहों में विभाजित किया गया था। प्रत्येक ऐसे समूह ने ग्राम स्तर के कार्यकर्ता, जिसे ग्राम सेवक भी कहते थे, इनके लिए संचालन के क्षेत्र का निर्माण किया, जो सामुदायिक विकास कार्यक्रम में बुनियादी स्तर का प्रसार पदाधिकारी था। अब बात करते हैं सामुदायिक विकास की। सामुदायिक विकास दो शब्दों से मिलकर बना है, समुदाय तथा विकास। अब बात करते हैं समुदाय की। एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में निवास करने वाले व्यक्तियों के समूह को समुदाय कहते हैं, जिनका खान-पान, रहन-सहन, रीति-रिवाज, धार्मिक आस्थाएं एवं लोकाचार में समानता दिखाई देती है। वे परस्पर एक दूसरे से मिलकर, एक दूसरे की मदद कर सामुदायिक भावनाओं को आत्मनिर्भर होकर जीवन व्यतीत करते हैं। वे परस्पर एक दूसरे से मिलकर, एक दूसरे की मदद कर, सामुदायिक भावना से आत्मनिर्भर होकर जीवन व्यतीत करते हैं। इस प्रकार हम जान सकते हैं कि एक समुदाय में कुछ बातें महत्वपूर्ण होती हैं, जैसे समुदाय एक निश्चित भौगोलिक क्षेत्र में होता है, यह व्यक्तियों का समूह होता है, समुदाय में सामुदायिक भावना होती है और समुदाय में आत्मनिर्भरता होती है। धामक के अनुसार एक समुदाय की कुछ विशेषताएँ हैं, जैसे समुदाय सामाजिक अंतरंग द्वारा एक साथ बाध्य संस्थाएँ हैं, उनके रीति रिवाज एक दूसरे से जुड़े हुए होते हैं। इन समुदाय में मिश्रित उपसमूह संबंध होते हैं। समुदाय के भीतर एक स्पष्ट नेतृत्व भी होता है। अब बात करते हैं विकास की। सामान्यतः परिपक्वता को ही विकास कहते हैं। विकास धीरे धीरे परंतु क्रमिक होता है। समुदाय की दृष्टि से देखें तो विकास का अर्थ है सामाजिक संबंधों के उन निश्चित दशाओं में वृद्धि लाना जिससे समाज की योग्यता एवं क्षमता में वृद्धि हो। अर्थात निम्न जीवन स्तर से उच्च जीवन स्तर की ओर कदम दर कदम बढ़ाना ही विकास कहलाता है। ई बी हुरलोक के अनुसार विकास क्रमिक और सुसंगत परिवर्तनों की एक प्रगतिशील श्रृंखला को संदर्भित करता है। प्रगति दर्शाती है कि परिवर्तन दिशात्मक है और पीछे की बजाय आगे की तरफ़ होता है। विकास समनुगत होता है और हो गए या होने वाले बदलावों के बीच एक निश्चित संबंध होता है। इस परिभाषा में मुख्यतः तीन शब्दों पर बल दिया गया है। पहला है प्रोग्रेसिव यानी प्रगतिशील, दूसरा है ऑर्डरली यानी क्रमिक, जिसे हम कदम दर कदम भी कहते हैं, तीसरा है कोहरेंट यानी समनुगत। जहाँ प्रगतिशील का अर्थ है कि विकास सदैव आगे की तरफ़ होता है, ना कि पीछे की तरफ़। अर्थात विकास ऐसी प्रक्रिया है जो एक निर्धारित स्वरूप में बदलते हुए परिवेश में परिपक्वता के लक्ष्य की तरफ़ अग्रसर होती है। फिर है क्रमिक। क्रमिक का अर्थ है विकास प्रक्रिया में होने वाले परिवर्तनों में अवश्य ही कोई ना कोई क्रम रहता है। फिर है समनुगत। समनुगत से आश्चर्य है कि परिवर्तन कभी भी संबंधहीन नहीं होता है, अपितु हर एक परिवर्तन के बीच कोई ना कोई संबंध अवश्य रहता है। सामुदायिक विकास के उद्देश्यों में विकास गतिविधियों में सहभागिता, स्वयं सहायता, नेतृत्व विकास करना, आत्मनिर्भरता और सामाजिक विकास को प्राथमिकता दी गई है। सामुदायिक विकास सहयोग मंत्रालय भारत सरकार उन्नीस सौ बावन के अनुसार समुदाय विकास के कुछ विशिष्ट उद्देश्य हैं, जैसे प्रभावी पंचायत में प्रत्येक गाँव, सहकारी समितियों और स्कूलों की सहायता करना, परिवार, गाँव, ब्लॉक और ज़िले के लिए निम्नलिखित क्षेत्रों में विकास योजना तैयार करना, जिसमें कृषि उत्पादन में वृद्धि हो, मौजूदा ग्राम शिल्प और उद्योगों में सुधार हो। इसके अलावा न्यूनतम बुनियादी स्वास्थ्य सुविधाओं और प्राथमिक स्वास्थ्य संस्थानों को प्रदान करना, बच्चों और वयस्क शिक्षा कार्यक्रमों के लिए बुनियादी शैक्षणिक सुविधाएँ प्रदान करना, मनोरंजन के लिए सुविधाएँ उपलब्ध कराना और ग्रामीण महिलाओं और युवाओं के लिए प्रशिक्षण कार्यक्रम तैयार करना भी सामुदायिक विकास के उद्देश्य हैं। सामुदायिक विकास कार्यक्रम की कुछ विशेषताएँ हैं, जैसे ग्रामीण नेतृत्व का विकास। सामुदायिक विकास कार्यक्रम ग्रामीणों के लिए तथा ग्रामीणों द्वारा किए जाने वाला कार्यक्रम है। ग्रामीण जनता अपने कल्याण के लिए, अपनी समस्याओं से निपटने के लिए मिलजुल कर कार्य करते हैं, जिससे उनमें आपसी सहयोग की भावना का विकास होता है तथा ग्रामीण नेताओं की पहचान होती है। दूसरा है, यह सभी लोगों के लिए होता है। सामुदायिक विकास कार्यक्रम सभी जाति, वर्ग, संप्रदाय, धर्म, लिंग इत्यादि के लिए चलाया जाता है। फिर है प्रजातांत्रिक विधि। सामुदायिक विकास कार्यक्रम में सभी लोगों की आवाज़ सुनी जाती है, सभी की भावनाओं की कद्र होती है तथा सभी के कल्याण के लिए विकास कार्यक्रम आयोजित किए जाते हैं। सामुदायिक विकास कार्यक्रम में सभी के विचारों को ध्यान में रखकर ही योजनाएँ बनाई व क्रियान्वित की जाती हैं। फिर है स्थानीय संसाधनों का प्रयोग। सामुदायिक विकास कार्यक्रम में ग्रामीणों के आसपास उपलब्ध संसाधनों का भरपूर उपयोग किया जाता है। इसके बाद है मानसिक तथा सामाजिक विकास पर बल। सामुदायिक विकास कार्यक्रम में आर्थिक विकास के साथ साथ मनुष्य के सामाजिक और मानसिक विकास पर भी बल दिया जाता है ताकि वे खुशहाल जीवन व्यतीत कर सके। जब मनुष्य में अच्छे नैतिक गुण होंगे तभी वह अपने परिवार, समाज, राष्ट्र तथा विश्व के कल्याण के बारे में सोच सकता है। इसके बाद है आत्मनिर्भरता की भावना का विकास। सामुदायिक विकास कार्यक्रम में लोगों को यह सिखाया जाता है कि वे अपनी मदद स्वयं करना सीखें, अपनी समस्याओं को समझें, अपनी आवश्यकता को समझें और उन्हें हल करने का प्रयत्न करें। सामुदायिक विकास कार्यक्रम में लोगों को आत्मनिर्भर तथा स्वावलंबी बनाने के लिए प्रेरित किया जाता है। सामुदायिक विकास कार्यक्रम को सुचारू रूप से चलाने के लिए कुछ सुझाव हैं, जैसे ग्रामीण नेतृत्व विकास पर बल देना, सरकारी तथा गैर सरकारी विभागों में समन्वय स्थापित करना, प्रशिक्षित प्रसार कार्यकर्ताओं की अधिकाधिक संख्या में नियुक्ति करना, स्थानीय समस्याओं पर विस्तृत अध्ययन करना तथा उनके समाधान हेतु उपाय करना, युवा संगठनों की स्थापना करना तथा उनका सहयोग प्राप्त करना, युवकों और युवतियों को स्वावलंबी बनाने हेतु प्रशिक्षण देना, सभी लोगों के साथ साथ महिलाओं की भागीदारी को भी सुनिश्चित करना, समय समय पर कार्यक्रम का मूल्यांकन करना। तो शिक्षार्थियों, आज की इस इकाई में आपने जाना कि सामुदायिक विकास संपूर्ण समुदाय के विकास की ऐसी पद्धति है जिसमें जन सहभाग के द्वारा समुदाय के जीवन स्तर को ऊँचा उठाने का प्रयास किया जाता है। और सामुदायिक विकास एक ऐसा समन्वित कार्यक्रम है जो ग्रामीण जीवन से सभी पहलुओं से संबंधित होता है तथा धर्म, जाति, सामाजिक अथवा आर्थिक असमानताओं को बिना कोई महत्व दिए संपूर्ण ग्रामीण समुदाय पर लागू होता है। इस योजना में शिक्षा, प्रशिक्षण, स्वास्थ्य, कुटीर उद्योगों के विकास, कृषि संचार तथा समाज सुधार पर बल दिया जाता है। धन्यवाद।